इससे पहले ZBrush के दो वीडियो अपलोड हो चुके हैं, उसमें ZBrush के बेसिक्स को कैसे स्टार्ट करना है, बेसिक को समझाया गया है। वो वीडियो आप लोगों ने अगर नहीं देखा है तो एक बार वो वीडियो जा कर के आप देख लेना। तो आप कंटिन्यू करते हैं, आज लेसन थ्री पर हम वर्क करेंगे। तो हमें सबसे पहले क्या करना होता है, डॉक्यूमेंट में जा कर के एक नया डॉक्यूमेंट क्लिक करना है। तो हमारे पास में एक फ्रेश नया पेज आ जाएगा यहाँ पर। अब क्या करना है हमें, यहाँ पर देखो बहुत सारी चीज़ें आ गई हैं, है ना। हम चाहते हैं कि ये सॉफ्टवेयर फिर से एकदम फ्रेश स्टार्ट हो, तो या तो हम इसको बंद कर दें और फिर से स्टार्ट करें, या फिर हम चाहते हैं कि सारी चीज़ें बिल्कुल रिफ्रेश कर दें। तो आपको क्या करना है, प्रे, प्रेफरेंसेस में जाना है। यहाँ पर आपको एक ऑप्शन मिलेगा आई आईनेट ZBrush. ये आईनेट का मतलब इनिशियलाइज का मतलब होता है। क्लिक करेंगे इसको तो ये कह रहा है कि क्या करना चाहिए, तो हम बोलेंगे हाँ यस करना चाहिए। तो आप जैसे ही क्लिक करोगे यस पे, यहाँ पर देखना ये सारी चीज़ें रिफ्रेश हो जाएंगी और सारे जो ऑब्जेक्ट आपने यूज़ किए थे पहले कभी सब ख़त्म हो जाएंगे। तो यहाँ से आप देख सकते हो सारे सॉफ्टवेयर की सेटिंग जो है वो बिल्कुल डिफ़ॉल्ट मोड पे चली गई है। तो अभी चलते हैं फिर से हमें काम करना है। क्या करना है, तो नया ऑब्जेक्ट चाहिए होगा। तो सबसे पहले आपको यहाँ जाना होता है टूल में, जहाँ से आपको सारे ये बेसिक शेप्स मिलते हैं। तो बेसिकली आज हम ये थ्री डी के सारे बेसिक शेप को समझेंगे और फिर आगे इनसे क्या बना सकते हैं मॉडलिंग, धीरे धीरे हम आगे कंटिन्यू करेंगे। तो सबसे पहले हमारे पास में ऑप्शन आता है स्फीयर थ्री डी का। इसको क्लिक करेंगे और ड्रैग करेंगे, यहाँ पे ड्रैग करके ऐसा छोड़ देंगे। जैसे हमने ड्रैग करके छोड़ा तो अब डायरेक्टली इस पर कुछ काम नहीं करना है। अभी सबसे पहले आपको क्लिक करना है एडिट मोड पे। तो यहाँ पर हमने क्लिक कर दिया। जैसे ही एडिट मोड पे क्लिक किया, अब आप इसको रोटेट करके घुमा के देख सकते हो, जूम कर सकते हो, है ना आप, क्योंकि ये थ्री डी मोड पे आ चुका है जैसे ही आपने एडिट मोड पे क्लिक किया। ना अब सबसे पहले आपको क्या काम करना है, यहाँ पर क्लिक करने के बाद में आपको सीधा से जाना है। यहाँ पर एक ऑप्शन आ रहा है मेक पॉलीमेश थ्री डी, ये ऑप्शन क्लिक करना है। तो पहला ऑप्शन एडिट, दूसरा ऑप्शन ये, ये तो करना ही करना है आपको। ये ऑप्शन किस लिए क्लिक करना होता है, इस ऑप्शन से इसके साथ में कुछ एक्स्ट्रा ऑप्शन जो आते हैं वो वो भी ऐड हो जाते हैं इसमें। तो अभी आप यहाँ पर देखोगे कि सारे ऑप्शन अवेलेबल नहीं है, है ना। यहाँ पर आप यहाँ पर ओपन कर लो, ज्योमेट्री को ओपन कर लो, देखो यहाँ पर ये बहुत ही लिमिटेड ऑप्शन आ रहे हैं। पर अगर हम इस ऑब्जेक्ट को पॉलीमेश थ्री डी में कन्वर्ट कर देते हैं, यहाँ पर ध्यान देना, जैसे हमने इसको क्लिक किया तो देखो ज्योमेट्री के अंदर बहुत सारे ऐसे ऑप्शन आ गए जो पहले नहीं आ रहे थे, है ना। तो ऐसे ही ये सारे ऑप्शन के अंदर कुछ ना कुछ कुछ ना कुछ ऑप्शन ऐसे होते हैं जो बढ़ गए होंगे अपने आप से। इस सब टूल के अंदर जाओगे तो देखो यहाँ पर काफ़ी सारे ऑप्शन बढ़ गए। ये ऑप्शन आपको नहीं मिलेंगे अदर जैस अगर आपने यहाँ पर पॉलीमेश थ्री डी को कन्वर्ट नहीं किया है, इस ऑब्जेक्ट को मेश थ्री डी में कन्वर्ट नहीं किया है। तो आपको क्या करना है, सबसे पहले एक मॉडल यहाँ पर ड्रा करना है। कहाँ से, टूल के अंदर जा कर के कोई भी मॉडल ले सकते हैं। जब वो ड्रा हो जाए तो एडिट मोड पे जाना, उसके बाद आपको डायरेक्टली यहाँ से मेक पॉलीमेश थ्री डी पे कन्वर्ट कर देना है। ठीक है, इसके बाद आपको जो करना है वो करेंगे यहाँ पर। तो हमने ये सारे काम कर लिए हैं। तो अब हम इसको रोटेट करके देख सकते हैं, पर अभी ये रोटेट हो रहा है। एक काम और कर सकते हैं, यहाँ पर इसकी जो वायर है वो देखना चाहते हैं तो वायर अगर आपको देखना है तो आप सिंपली यहाँ से शिफ्ट के साथ एफ बटन को प्रेस कर सकते हैं। तो देखिए ये मेश आपको यहाँ पर दिखाई दे रही है। ठीक है, तो आपको अगर ये देखना है, अगर नहीं देखना है तो शिफ्ट के साथ एफ एफ फॉर फिश आप दबा सकते हैं दोबारा से, तो वो टॉगल करता है। एक बार दबाओगे तो आएगा, एक बार दबाओगे तो नहीं आएगा। तो एक बार हम दबा के यहाँ पर रखते हैं जिससे हमें पता लगेगा। तो हम इसको जूम भी कर सकते हैं, हम इसको रोटेट भी कर सकते हैं और हम इसको मूव भी कर सकते हैं। ये सारी चीज़ें हमने देखी थी और ये टूल कवर किए थे लास्ट क्लास में कि गिज्मो क्या होता है। यहाँ से हम मूव करा सकते हैं, स्केल कराने के लिए ये बॉक्स बने होते हैं, यहाँ से बॉक्स से स्केल करा सकते हैं। रोटेशन के लिए सर्कल हमारे पास में होते हैं, यहाँ से सर्कल से रोटेशन करा सकते हैं। तो देखिए यहाँ पर अब गिज्मो नहीं चाहिए, क्यू बटन को प्रेस कर दीजिए या फिर यहाँ से ड्रॉ बटन को आप क्लिक कर सकते हो। तो आपके सामने ये ऑब्जेक्ट, ये फर्स्ट ऑब्जेक्ट है जिसको आप यहाँ पर देखते हो। तो क्या है ये, स्फीयर है हमारा, स्फीयर लाइक ऑब्जेक्ट है हमारे पास में। अब अगर आपको दूसरा ऑब्जेक्ट भी इसमें ऐड करना है तो आपको सिंपली सब टूल के अंदर जाना है। यहाँ पर एक ऑप्शन आपको मिलेगा अपेंड का। ठीक है, ये आप कैसे कर पा रहे हो, जैसे आपने ये सब टूल है इसके अंदर ऑप्शन मिलेगा तो आपको इसके ऊपर जाके देखिए एरो आपका कैसा आ रहा है अप एंड डाउन, इसको क्लिक कर देना है। तो इसके अंदर के ऑप्शन आपको दिखने लगेंगे, लेकिन पूरे नहीं दिख रहे हैं ना, तो आपको साइड में जाना है। ये जो स्पेस खाली पड़ा है इसमें क्लिक करके आपको ऊपर करना है, ऐसे स्लाइड करना है, तो आपको वो सारे ऑप्शन मिलेंगे और नीचे के भी ऑप्शन मिलेंगे। तो इसको और स्लाइड कर सकते हैं आप, देखिए इस टाइप से। तो ऐसे आपको अरेंज करना है। तो आपको यहाँ पर अपेंड करना है। अपेंड का मतलब होता है आप जो आपके पास पहले से ऑब्जेक्ट हैं वो भी रखने हैं और कुछ नए ऑब्जेक्ट भी ऐड करने हैं। तो यहाँ पर अपेंड में जाके हम क्यूब को क्लिक कर देते हैं। तो देखिए क्यूब भी यहाँ पर आ चुका है। जैसे क्यूब आया तो आप देखोगे ये सब टूल के अंदर एक दूसरी लेयर बन गई है हमारी, यहाँ पर ये क्यूब आ गया है। ठीक है, तो हम इस क्यूब को क्या करते हैं, हम थोड़ा सा बाहर निकालने की कोशिश करते हैं। तो लास्ट क्लास में जो आपको बताया था, अगर किसी ऑब्जेक्ट को बाहर निकालना, मूव करना है तो कौन सा टूल चाहिए, ये मूव टूल चाहिए होगा। पर आपको वो ऑब्जेक्ट सिलेक्शन बताना पड़ेगा कि ये ऑब्जेक्ट सिलेक्ट है या नहीं। तो नीचे वाली लेयर पे ये ऑब्जेक्ट है क्यूब, इसको हमें मूव करना है, तो हमने इसको क्लिक कर दिया। अब इसको हम ऊपर लेके आना चाहते हैं तो हमने ऊपर कर दिया। इसका साइज़ हमें थोड़ा सा छोटा करना है तो स्केल से हम थोड़ा सा साइज़ छोटा कर सकते हैं ऐसा करके।
और हम इस साइड से देख सकते हैं या टॉप से देखना चाहें टॉप से देख सकते हैं। तो हम इस बॉक्स को थोड़ा सा आगे रखना चाहते हैं। बेसिकली अब फ्रंट में हम जाते हैं और इसको हल्का सा नीचे लेके आते हैं यहाँ पर, और इसको साइड में लगाते हैं। बेसिकली ये हम आँख बनाना चाह रहे हैं इसकी। अब हम इसी को दोबारा करना चाहते हैं तो क्या करें यहाँ पर, तो हमें यहाँ से फिर से जाना पड़ेगा, कहाँ पर, अपेंड में ये, और अपेंड में फिर से एक बॉक्स लाना पड़ेगा। ये नीचे बॉक्स आया हुआ है, इसका साइज़ भी हमें छोटा करना है और हमें इसको ऑफ टॉप से देखना है जाके, ये बाहर एक्स में बाहर साइड में आएगा और कहाँ जाएगा, थोड़ा सा जेड एक्सिस में इधर। साइज़ में थोड़ा सा वेरिएंट है तो छोटा बड़ा कर लेंगे ये कुछ इस टाइप से। और फ्रंट से अगर देखेंगे तो ये ऊपर नीचे हो रहा है, हम यहाँ पर कर लेंगे। तो इस साइड से ये देखिए, ये जो क्यू प्रेस कर लेंगे ताकि ये टूल ना दिखाई दे। अब ये देखो लाइन सी दिखाई दे रही है, तो शिफ्ट एफ प्रेस करके ये लाइन हम हटा सकते हैं। साइड से अगर देखेंगे ये आंखें बहुत इधर जा रही हैं, तो ये और ये दो टूल हमें चाहिए। तो हमने ये दोनों टूल को या फिर एक स्फीयर को क्या कर दिया, डब्लू प्रेस किया और थोड़ा सा अंदर कर दिया ये, तो ये कुछ आंखें टाइप की बन गई। अब हमें कुछ और ऐड करना है, ठीक है। ये रोटेशन टूल आ रहा नहीं चाहिए, क्यू प्रेस कर लीजिए आप। यहाँ से फिर से एक अपेंड करेंगे और इस बारी हमें अपेंड करके लगाना है, आ, कुछ नया लगा सकते हैं, राइट। जैसे ये हम कोन लगा सकते हैं, तो क्लिक किया, ये देखिए कोन आ गया है, पर कोन सिलेक्ट नहीं है। तो जो लेयर आपको मूव करनी है, जिस पे काम करना हो, पहले सिलेक्ट करेंगे यहाँ से, उसके बाद मूव करने के लिए इसको साइड में यहाँ से मूव कर लेंगे, राइट। या फिर इसको यहीं पर रखते हैं, ये ऊपर इसकी कैप टोपी बनाते हैं इसकी, तो यहाँ पर आ गया। पर साइड से अगर देखेंगे जाके तो ये पीछे जा रहा है, थोड़ा सा आगे लेके आना पड़ेगा। और इसका साइज़ हल्का सा छोटा करते हैं और इसको ऊपर से नीचे मूव करके इसके अंदर ऐसा फिट कर लेते हैं, थोड़ा सा बाहर ये। तो कुछ इस टाइप से हमने इसका सेट कर दिया है, ठीक है। अब हम चाहते हैं नीचे इसकी गर्दन टाइप की कुछ बन जाए, तो हम एक ऑब्जेक्ट को फिर से अपेंड करेंगे और यहाँ पर देखिए एक सिलेंडर आ रहा है, ये सिलेंडर आ गया है। तो अब यहाँ से हम सिलेंडर को देखो, अब सिलेंडर यहाँ से आपको दिखाई नहीं दे रहा है, राइट। तो ये स्लाइडर आपको आ रहा है, ये नीचे करेंगे, जब आपके पास ज़्यादा चीज़ें हो जाती हैं तो स्लाइडर आपका आ जाता है, इससे आपको अरेंज करना पड़ेगा। तो ये देखिए सिलेक्ट हो गया, आप यहाँ से देख सकते हो जो भी चीज़ सिलेक्ट हो रही है थोड़ा सा हाईलाइट हो रही है, और जो चीज़ें सिलेक्ट नहीं थोड़ा सा डल ब्लैक टाइप का दिखाई दे रही है। तो इससे भी आपको पता चल जाएगा कि आपका करंट सिलेक्शन क्या है। ये मूव कर दिया हमने।
साइज़ अगर थोड़ा सा छोटा करना है तो आप बीच वाले से ओवरऑल साइज़ छोटा, और इसकी हाइट को बड़ा करना है तो यहाँ से आप हाइट को बड़ा कर सकते हैं, मूव कर सकते हैं। साइड से देखते हैं ये बहुत पीछे जा रहा है, होना कहाँ चाहिए था, यहाँ पर। तो इस टाइप से हमने क्यू प्रेस कर दो, ये बीच में जो गिज्मो आ रहा था वो ख़त्म हो जाएगा। तो इस तरह से कोई एक ऑब्जेक्ट बना लिया और इसमें कुछ अपेंड करना है आपको, तो फिर से आपको यहाँ से अपेंड पे क्लिक करना पड़ेगा। यहाँ से देखते हैं, ये देखिए कुछ ऑप्शन, ये स्टार टाइप के कुछ बन के आ रहे हैं, या फिर यहाँ पर ये टॉरस इसको बोलते हैं, यहाँ पर रिंग है, एक नया शेप फिर से ले लिया, पर ये शेप है कहाँ पर नहीं दिख रहा है। यहाँ पर ये देखिए ये है शेप, तो यहाँ से तो दिखाई नहीं दे रहा है क्योंकि ये अंदर घुसा हुआ है। अब हमें देखना है कि ये अंदर घुसा हुआ है, तो देखते हैं यहाँ पर एक ऑप्शन आपको, यहाँ पर ट्रांसपेरेंट का एक ऑप्शन है, पर अभी दिखाई नहीं दे रहा, कोई बात नहीं। आप डब्लू प्रेस करिए, ये देखिए साइड में लेके आइए, ये देखिए निकल के आ रहा है। अब इसका साइज हमें करना है छोटा, काफ़ी छोटा करना है, और इसको रोटेट करना है 90 डिग्री। तो हमने कहा था शिफ्ट के साथ में आप करोगे तो आप देखिए नीचे परफेक्ट वैल्यू चल रही, डेसिमल वैल्यू नहीं मिलेगी। अगर आपको नहीं पता है आप लास्ट क्लास देख लीजिएगा, वहाँ पर हमने अच्छे से समझाया है। इसको मूव करते हैं यहाँ पर और एफ प्रेस करेंगे, यहाँ पर आएंगे, एफ प्रेस करेंगे, थोड़ा सा और क्लोज, और थोड़ा सा हम इसको एक्स में हल्का सा रोटेट कर सकते हैं ऐसा, ताकि हमें वो दिखाई भी दे कुछ इस टाइप से। अब आपको यही चीज़ चाहिए इस साइड में, दूसरे साइड में, तो आप इसकी कॉपी कर सकते हैं सिंपली। तो आपको कॉपी कैसे करना है, आप यहीं पर जब आप जाओगे ये सब टूल के अंदर, तो देखिए एक कॉपी नाम का ऑप्शन मिल जाएगा आपको। देखिए यहाँ पर, या डुप्लीकेट, तो आप डुप्लीकेट भी कर सकते हैं। तो जैसे डुप्लीकेट हुआ, अब देखिए इसका इसने डुप्लीकेट कर दिया, दो कॉपी बन गई। तो अब ये वाली कॉपी हमको किधर चाहिए होगी, इस साइड में चाहिए होगी। तो ये थोड़ा सा मूव करके हम इधर कर सकते हैं और हल्का सा रोटेट भी करेंगे अपोजिट साइड में, कुछ कुछ इस टाइप से, और क्यू प्रेस कर देंगे ताकि आपका गिज्मो ना दिखाई दे यहाँ पर। तो हमने इसके कान के बाली बूंदी भी बना लिए हैं सक्सेसफुली। अब हम चाहते हैं कि इसकी थोड़ी सी लिप्स भी बना दें, तो यहाँ से अपेंड करेंगे कोई नया ऑब्जेक्ट और देखेंगे यहाँ पर क्या है जिससे हम लिप्स बना सकते हैं, राइट। तो आई थिंक मेरे पास में ये टॉरस ही है, इससे हम लिप्स बनाएंगे। आपको लगता है कोई और ऑब्जेक्ट यहाँ से यूज़ करके लिप्स बना सकते हैं तो आप बिल्कुल भी बनाइए, फ्री हैं। अब देखिए यहाँ पर दिखाई नहीं दे रहा है नीचे का टॉरस जो रिंग है, इसको यहाँ से मूव करेंगे, नीचे हमको लाना है, पर अभी ठीक से दिख नहीं रहा है। इसका लिप्स बनाना है तो आगे होना चाहिए, थोड़ा सा साइज़ भी छोटा इसका रखना पड़ेगा। पीछे आते हैं थोड़ा सा और यहाँ से देखते हैं ये कैसा दिखाई दे रहा है। तो ये कुछ कुछ अभी इधर साइड में आ रहा है, हमको यहाँ नहीं चाहिए, हमको चाहिए फ्रंट पे। फ्रंट कहाँ पर है, यहाँ पर। तो अब हम यहाँ से पर्सपेक्टिव में देख सकते हैं, थोड़ा सा ऊपर यहाँ पर पर लिप्स तो अभी समझ में नहीं आ रहा है, तो हम क्या करते हैं इसको थोड़ा सा रोटेट कर लेते हैं और रोटेट करते हैं और एक्स एक्सिस में थोड़ा सा इसको प्रेस कर लेते हैं। तो कुछ लिप्स टाइप का हमको यहाँ पर थोड़ी सी लेंथ बढ़ा लेते हैं कुछ इस टाइप से, और साइड से जा कर के इसको थोड़ा सा प्रेस करके अंदर को यहाँ पर कर देते हैं। तो कुछ ये बेसिकली बस बेसिक शेप्स बताने के लिए कि आपके बेसिक शेप्स किस तरह से आपको अरेंज करने होते हैं और एक नया शेप बनाना होता है। तो यहाँ पर अब आप इसको नीचे कुछ बेस लगाना चाहते हैं तो आप बेस भी लगा सकते हैं, एक फिर से अपेंड करा सकते हैं। तो आप चाहे जितना भी अपेंड करा पाओ, तो फर्स्ट टाइम जब आपने लिया था तो कहाँ से लिया था, इस टूल में जा कर के। तो ये टूल में जब फर्स्ट टाइम आपने कोई शेप लिया था तो यहीं से लिया था, यही थ्री डी मेसेस आए थे। और जब आप सेकेंड टाइम पे जब कोई अपेंड कराते हैं, एक से ज़्यादा ऑब्जेक्ट चाहिए होता है, तो सब टूल के अंदर जाके आपको अपेंड यूज़ करना होता है। कोई भी डुप्लीकेशन चाहिए आप यहाँ से डुप्लीकेट करा सकते हैं, राइट। अब आपको लगता है कोई एक्स्ट्रा जो मतलब नहीं चाहिए था डिलीट कर देना है, लाइक कि जैसे ये गर्दन जो यहाँ पर दिखाई दे रही है इसको डिलीट करना है, तो आप यहाँ से देखेंगे जाके गर्दन है कहाँ पर, मतलब जो सिलेंडर है आई थिंक ये वाला है, इस सिलेंडर को हाइड अनहाइड कर सकते हैं। यहाँ देखो आई बटन बनी, इसको क्लिक कर देंगे, पर अभी हाइड नहीं हो रहा है। क्यों नहीं हो रहा है? क्योंकि यहाँ करंट सिलेक्शन आपका यहाँ पर है, आपको कोई दूसरी लेयर सिलेक्ट करनी पड़ेगी। देखिए अब ना तो वो लेयर सिलेक्ट है ना उसकी आई बटन ऑन है। तो ये आई बटन क्या होता है, हाइड अनहाइड करने के लिए, विजिबिलिटी के लिए गायब हो गया यहाँ पर। अगर धोखे से भी आपकी ये बटन जो आई बटन है ये ऑफ है लेकिन लेयर सिलेक्ट है तो वो ऑब्जेक्ट आपको दिखाई देगा, तो इसका आपको ध्यान रखना है। तो हमने उसको हाइड कर दिया, पर अगर आपको लगता है कि ये चाहिए नहीं हमको, बिल्कुल से नहीं चाहिए, तो इस लेयर को सिलेक्ट करेंगे, यहीं सब टूल में जहाँ अपेंड था उसी के बगल में आप देखोगे यहाँ डिलीट का एक ऑप्शन आ रहा है, तो इस डिलीट बटन को आप क्लिक कर सकते हो और ओके, तो ये परमानेंटली डिलीट हो जाएगा यहाँ से। तो आपने अपेंड करना सीख लिया। ये तब यूज़ करते हैं जब एक से ज़्यादा ऑब्जेक्ट हमें सीन में रखने होते हैं। उसके बाद डुप्लीकेट कर लिया, डुप्लीकेट मतलब जो भी लेयर सिलेक्ट होगी डुप्लीकेट करेंगे तो उसी लेयर की एक कॉपी बन जाएगी, फिर उसको आप यहाँ पर अरेंज कर सकते हो। उसके बाद अगर कोई लेयर नहीं चाहिए तो आप सिंपली यहाँ से सिलेक्ट करके जो भी लेयर सिलेक्ट होगी वो डिलीट कर सकते हैं। तो आप इन सब का यूज़ करिए। अब इसमें बहुत सारे ऑप्शन हैं जो हम धीरे धीरे आगे सीखते जाएंगे। तो अब फाइनली आती है बारी कि अब इसको सेव कैसे करना है, परमानेंटली अगर सेव करना है तो ध्यान रखना यहाँ पर कुछ ऑप्शन आ रहे हैं, तो इन ऑप्शन से आपको सेव नहीं करना है, आपको सिंपली यहीं जाना है डॉक्यूमेंट के अंदर और यहाँ से एक ऑप्शन मिलेगा सेव का, तो हम इसको क्लिक करेंगे। ये बोल रहा है कि save the document, save the tool, तो टूल सेव नहीं करना है, ध्यान रखना आपको हमेशा सेव द डॉक्यूमेंट पे क्लिक करना है।
और जब ये सेव कर रहा है तो जहाँ पर भी इसने सेव किया होगा बाय डिफ़ॉल्ट सेटिंग, अगर आपको लगता है आपकी लोकेशन पे सेव कराना है तो डॉक्यूमेंट में जाके सेव एज कर दीजिए और सेव डॉक्यूमेंट करेंगे तो ये पूछेगा कहाँ सेव करना है, तो हम अपनी लोकेशन देते हैं। अभी फर्स्ट टाइम यहाँ पर तो हम इसको यहीं पर देंगे लोकेशन अपने डेस्कटॉप पे। तो यहाँ पर इसको बोलेंगे कि जोकर कैप, जो भी आपको नाम देना है वो आप दे सकते हो। सेव कर दिया। अभी आपको डॉक्यूमेंट में जाना है, न्यू डॉक्यूमेंट में, और कभी भी लगता है कि आपको वो प्रोजेक्ट दोबारा से ओपन करना है तो यहाँ से ही आपको ओपन भी करना है, आपको कहीं नहीं जाना है। आपको डॉक्यूमेंट में देखिए जहाँ पर भी रखा होगा आप उस लोकेशन पे जाके इसको ओपन करेंगे तो जैसा आपने बनाया था बिल्कुल वैसे ही आपका यहाँ पर आ जाएगा मॉडल। तो आप इस पर भी काम कर सकते हैं, ठीक है। तो अब मिलते हैं नेक्स्ट सेशन में। चैनल को सब्सक्राइब जरूर करना, हम बहुत बड़ी सीरीज यहाँ पर ZBrush की बनाने वाले हैं और सारे लेसन कवर करेंगे। बेल आइकन को ज़रूर क्लिक करना। मिलेंगे नेक्स्ट सेशन में नए टॉपिक के साथ में, तब तक के लिए थैंक यू।